दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel fish farming पर। आज एक बार फिर हम एक जानकारी युक्त वीडियो आपके लिए लेकर के आए हैं। आशा करते हैं यह वीडियो आपको कुछ ना कुछ जानकारी अवश्य देगा। लाभकारी जानकारी पाने के लिए वीडियो को संपूर्ण देखें और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों, आज का टॉपिक हम आरंभ करते हैं। आज के टॉपिक में जो हम बताने जा रहे हैं वह आपके तालाब के लिए, आपके मछलियों के लिए यूरिया का प्रयोग। जैसे आप खेती किसानी करते होंगे, मछली पालन के साथ साथ किसी भी अनाज का, सब्जी का या किसी भी तरह का खेती आप करते होंगे तो आपको यूरिया के बारे में अवश्य ही जानकारी होगा। तो उसी यूरिया का जैसे आप प्रयोग अपने खेतों में करते हैं पैदावार बढ़ाने के लिए, यह यूरिया आपकी मछलियों के भी पैदावार को और बढ़वार को बहुत ही अच्छी तरह से बढ़ाता है। तो इसी के विषय में हम जानकारी देने का प्रयास करते हैं। अगर आपका तालाब एक एकड़ का है तो आपको कितना यूरिया डालना चाहिए और यूरिया के साथ साथ और किस चीज़ का प्रयोग करना चाहिए दोस्तों, यही जानकारी हम इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे। तो चलिए हम बताते हैं कि अगर आपका तालाब एक एकड़ का है, जिनका तालाब हाफ एकड़ का होगा वे इसका फिफ्टी परसेंट कर देंगे, इसका आधा कर देंगे। जिनका बड़ा तालाब होगा, जितना बड़ा होगा उसके अनुसार इसका अनुपात वे बढ़ाते जाएंगे दोस्तों। तो एक एकड़ के तालाब में आप यूरिया का प्रयोग कितना करते हैं और यूरिया का के साथ साथ और किस चीज़ का प्रयोग करते हैं, तो आपको नंबर एक में यूरिया के साथ गाय के गोबर का प्रयोग करना है और नंबर दो में यूरिया के साथ आपको सुपर फॉस्फेट का भी प्रयोग करना है। दो केमिकल लेना है, जो भी दुकान होगा, केमिकल का दुकान होगा, वहाँ पर यह यूरिया आपको मिल जाएगा और सुपर फॉस्फेट भी मिल जाएगा दोस्तों। और गाय का गोबर तो बड़े ही आसानी से गांव में, आपके तालाब के आसपास, आपके घर के आसपास यह बड़े ही आसानी से उपलब्ध हो जाता है, बहुत कम खर्च में उपलब्ध हो जाता है। या आप लोग खुद अगर मवेशी पालन करते होंगे, अगर गाय का गोबर उपलब्ध नहीं हो तो भैंस का भी गोबर उपलब्ध हो तो उससे भी चलेगा दोस्तों। इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है कि सिर्फ गाय का ही गोबर हो। हाँ, ऐसा है कि गाय का गोबर कुछ ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है भैंस के गोबर से। तो चलिए दोस्तों, हम बताते हैं आपको एक एकड़ में कितना प्रयोग करना है और किस तरह से प्रयोग करना है, इसके बारे में हम लोग कुछ जानकारी ले लेते हैं। तो जैसा कि हम पहले आपको बताए हैं गाय का गोबर, तो एक एकड़ में गाय का गोबर कितना लेना है, वह चार हज़ार के जी गाय का गोबर लेना है। चूँकि यह ज़्यादा भारी होता है इसलिए थोड़ा सा ही गोबर का ज़्यादा वजन हो जाता है। आपको घबराना नहीं है कि चार हज़ार के जी बोल रहे हैं। तो आपको गाय का गोबर चार हज़ार के जी लेना है और सुपर फॉस्फेट आपको एक सौ बीस के जी लेना है और यूरिया आपको बहत्तर के जी लेना है। और अभी भी आप घबरा रहे होंगे क्योंकि ये टोटल बहुत ज़्यादा हो गया, चार हज़ार के जी और एक सौ बीस के जी और बहत्तर के जी। इसमें पैसा भी एक बार आपको बहुत ज़्यादा लग जाएगा दोस्तों, लेकिन आपको एक बार नहीं लगना है पैसा, एक बार पैसा को नहीं लगाना है और ना ही इन सारी चीज़ों को एक बार लगाना है।
आपको हम बताते हैं किस तरह से करना है। इसको 10 महीनों में आपको अपने तालाब में प्रयोग करना है। हम दो महीना इसमें से हटा रहे हैं, जैसे साल में बारह महीना होता है, लेकिन हम यहाँ दस महीने की ही बात कर रहे हैं। और दस महीने हो सकता है कि कुछ लोगों का तालाब दो महीना खाली रहता होगा। अगर खाली नहीं भी है, आपके तालाब में मछली है भी, तो भी आपको दस ही महीना, दिसंबर महीने में और जनवरी महीने में, ये दो महीने में आपको अपने तालाब में इसका प्रयोग नहीं करना है। दिसंबर महीने और जनवरी महीने में ये यूरिया का प्रयोग, सुपर फॉस्फेट और गोबर का जो हम मिश्रण बताए हैं, इस दो महीनों में आपको प्रयोग नहीं करना है दोस्तों। बाकी जब आपके तालाब में मछली हो, हो सकता है आपके तालाब में किसी और टाइम में आप बच्चा डाले हों, दूसरे लोग किसी और टाइम में बच्चा डाले हों, कुछ लोग हार्वेस्टिंग कर रहे हों, सारे लोग तो एक टाइम में नहीं करते हैं। तो जो भी अप इस वीडियो को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, वे इस तरह से करेंगे और अपने अपने तरह से वे करेंगे। जब वे मछली डालेंगे इसका प्रयोग करेंगे। तो हम बता रहे थे कि दस किस्तों में इसको बांटना है पहले। तो जैसे यूरिया हम बताए हैं बहत्तर के जी, तो एक महीने में ही प्रयोग करना है आपको। आठ के जी आप महीने का प्रयोग मिलाएंगे, सात से आठ के जी यूरिया का प्रयोग करेंगे। सुपर फॉस्फेट हम दस महीने का एक सौ बीस के जी बताए हैं, आप महीने का बारह के जी यूज में लाएंगे। और गाय का गोबर जो हम चार हज़ार के जी बताए हैं दस महीने के लिए, तो यह महीने में आपका तीन सौ पच्चीस के जी के आसपास आएगा। इस तरह से आप तीन सौ पच्चीस के जी गाय का गोबर और सुपर फॉस्फेट बारह के जी, यूरिया सात से आठ के जी लेंगे और अपने तालाब में इसका छिड़काव करेंगे। और इसको बनाने का विधि वही है कि पहले आप एक गड्ढा में या ड्रम होगा उसमें इसको डाल देंगे और एक सप्ताह तक के लिए इन सारे को, जैसे 325 केजी गोबर को, 12 केजी सुपर फॉस्फेट को और 8 केजी या 7 केजी यूरिया को, सबका मिश्रण बना करके एक ड्रम में या गड्ढा बना करके तालाब के बांध पर आप इसको छोड़ देंगे एक सप्ताह के लिए। उसके बाद अपने तालाब में छिड़काव करते जाएंगे। यह क्रम आपको प्रत्येक महीने करना है, सिर्फ दो महीने छोड़ देना है, दिसंबर माह और जनवरी माह में। उसका मुख्य कारण है कि दिसंबर जनवरी के महीनों में धूप कम निकलता है, तो जब आप इस खाद का प्रयोग करेंगे तो उस समय धूप भी लगना ज़रूरी है आपके पानी में, आपके तालाब में, तो ज़्यादा फ़ायदा होगा, नहीं तो नुकसान भी हो सकता है दोस्तों। धूप नहीं लगेगा, ऑक्सीजन कम बनेगा और जब हम गोबर का प्रयोग अपने तालाब में करते हैं तो इससे कुछ ऑक्सीजन का ह्रास होता है तालाब में दोस्तों। तो ध्यान दे करके जिस तरह से हम बताएं हैं बनाने का विधि और छिड़काव करने का विधि, कितना सामान कितना लेना है, सारा का प्रयोग आप करेंगे। बहुत अच्छा से प्लैंकटन निर्माण होगा दोस्तों आपके तालाब में, मछलियाँ अच्छी तरह से ग्रो करेंगी। धन्यवाद।